नमस्का स्वागत है आप सभी का स्मार्ट नीज में और बता दे हम आपको आज एक बड़ी खबर जो निकल करा रही है मुंबई लोकल ट्रेन से बता दे मुंबई की लोकल ट्रेन में एक यूज किया हुआ कॉंडम पाया गया रिल्स के नाम पर हो या किसी और चीज के नाम पर हो वीडियो कैमरे के लेकर जो है लोग इस परकार के हरकते करते हैं और उस वक्त ऐसा लगता है कि इन लोगों को रोका जाए लेकिन किसी के पास कोई अधिकार नहीं तो यहाँ पर अब रेल प्रशासन को कुछ न कुछ तो क करना होगा क्योंकि ऐसे असलेलता फैलाने वाले लोगों कि लाफ सक्त सक कारवाई होनी चाहिए क्योंकि सारवजनिक उपकरम के अंदर गर इस परकार यूज किया हुआ कॉंडम मिलता है तो कहीं ने कहीं यह विस्टमस नेता खत्म हो जाती है कि लोकल ट्रेनों के अंदर इस परकार के अपत्ति जनक हरकते करने वाले लोक बढ़ रहे हैं जीया इसके उपड़ लोगों को सक्त सक कारवाई करनी होगी ताकि समाज में इस्थित्ता बनी रहे और इस परकार के आसमाजिक ततोक खिलाफ कारवाई होने के बाद कोई दुबारा भविष्ट में ऐसी गटना को अंजाब नहीं दे पाएगा तो दोस्तों आज के लिए इतना ही चैनल पर आप नए है तो YouSmart News चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाए Smart News पर आपको मिलेगी मारास मुंबई की सभी बड़ी खबरे सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और आप सभी को Happy Republic Day